के लगभग में सीट खाली, दो चार सीट कम है, लेकिन 2000 लगभग कह सकते हैं कि 2000 सीट अभी खाली है, जो सा कि रिजल्ट आया उसमें। और इधर अगर युवा बेरोजगार रह जाए तो ये तो बड़े शर्म की बात होगी, अमानवीय हो जाएगा, इन लोगों के साथ अन्याय हो जाएगा। तो हम अभी आग्रह करते हैं बीएसएससी के चेयरमैन से, रविंद्र कुमार जी से, कि आप सेकेंड लिस्ट निकालिए काउंसलिंग के लिए, सेकेंड काउंसलिंग करवाइए और तेरह हज़ार एक सौ बीस पदों पर बहाली को पूरा कीजिए, खाली सीट मत रखिए, क्योंकि आपके बारे में हमको पता चला कि आप ईमानदार हैं रविंद्र कुमार जी, तो कम से कम आप अपनी उस छवि को दिखाइए कि एक भी सीट खाली न रहे। थ्री की भी बात है तो उसमें एडिट का ऑप्शन आप दीजिए और परीक्षा की तिथि घोषित कीजिए, कैलेंडर जारी कीजिए। और इन मांगों को लेकर हम लोग जुलाई में आंदोलन भी करने वाले हैं, पाँच छः दिन के अंदर हम लोग प्लानिंग कर लेंगे और एडिट के ऑप्शन और BSSC cgl पीटी की परीक्षा की तिथि घोषित हो और पूरा परीक्षा का कैलेंडर जारी हो, इसके लिए हम लोग जुलाई में आंदोलन भी करेंगे। इस प्रथम इंटर स्तरीय वाले उन सबको बहुत बहुत धन्यवाद और उनसे यही अपील करूंगा कि आप लोग ईमानदारी से काम कीजिए और लूट खसोट मत कीजिएगा। जो सात साल आपने संघर्ष किया है, जो आपने तकलीफें झेली है, कष्ट झेला, उसको ज़रूर याद रखिएगा। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ, सत्रह जनवरी 2020 को और हम लोगों ने दिन भर धरना दिया रात तक सात बजे तक, और नोटिस जारी हुआ कि एक महीना के अंदर रिजल्ट देंगे, उसके बाद ही हम लोग वहाँ से हटे थे। और उसी में मेरी ज़िंदगी का पहला एफआईआर मेरे ऊपर लाद दिया गया, मतलब ज़बरदस्ती का समझिए। ऐसी ऐसी धाराएँ दोनों केस में दोनों एफआईआर में लगाई गई है, जो कि एक बहुत बड़े क्रिमिनल के ऊपर लगाई।
देख रहे हैं Live Bihar, मैं आपके साथ रूपम। छात्र नेता Dileep बीएसएससी को लेकर 28 तारीख को वो आंदोलन, बड़ा आंदोलन करने वाले थे। उनका कहना था कि 27 तारीख तक अगर रिजल्ट नहीं निकलता है, अगर नहीं आ जाता है तो हम लोग 28 तारीख को आंदोलन करेंगे। लेकिन आप देखिए कि सुबह सुबह ही आयोग ने उनकी बात मान ली, रिजल्ट भी आ गया और यह 2014 की वैकेंसी है और 2022 इतने दिन लग गए। उस दौरान क्या-क्या प्रक्रियाएं भी हुई, छात्र नेता Dileep किन-किन मुसीबतों से गुजरना पड़ा, उसके बाद यह मुकाम इन्हें हासिल हुआ है। हम इन्हीं से बात करते हैं, सारा जानकारी ये बताएंगे शुरू से। Dileep, आपका Live Bihar में स्वागत है। और मुझे वो ये बताइए कि शुरू से ही उस समय बहुत सारी आ, आ, मतलब आंदोलन भी आप किए, कई बार आ, आ, आप पे कार्रवाई भी हुई, तो कैसे ये जो हुआ उस सारे कुछ डिटेल बताइए।
देखिए, पहली बार तो एग्ज़ाम हुआ था तो कैंसिल हो गया, पेपर लीक हुआ था, हम लोगों ने इस को उठाया, उसके बाद कैंसिल हुआ एग्ज़ाम, दोबारा एग्ज़ाम हुआ, फिर फिर उसका रिजल्ट नहीं आ रहा था, फिर उसके लिए हम लोग प्रयास कर रहे थे सोशल साइट्स के माध्यम से, लेकिन रिजल्ट नहीं आ रहा था। फिर ज़बरदस्त एक बार आंदोलन हुआ सत्रह जनवरी 2020 को और हम लोगों ने दिन भर धरना दिया रात तक सात बजे तक, और नोटिस जारी हुआ कि एक महीना के अंदर रिजल्ट देंगे, उसके बाद ही हम लोग वहाँ से हटे थे। और उसी में मेरी ज़िंदगी का पहला एफआईआर मेरे ऊपर लाद दिया गया, मतलब ज़बरदस्ती का समझिए। और उसके बाद फिर हर एक चरण पे आंदो-, आंदोलन करना पड़ा, तब जाके यहाँ तक बहाली पहुँची। काउंसलिंग के लिए भी आंदोलन करना पड़ा, फिर तेरह दिसंबर को आंदोलन हुआ, उसमें भी हमारे ऊपर एक एफ I R लाद दिया गया। और ऐसी ऐसी धाराएँ दोनों केस में ल-, दोनों एफ I R में लगाई गई है, जो कि एक बहुत बड़े क्रिमिनल के ऊपर लगाई जाती है। तो अभी तक उसमें मुझे बेल भी नहीं मिला है और हम बेल लिए भी नहीं है, क्योंकि उसके लिए चाहिए अच्छा वकील को रखना है, तो आर्थिक प्रॉब्लम के चलते हम बेल नहीं ले पाए हैं अभी तक, क्योंकि हम चाहते हैं कि बेल मिले, बेल कराएँ अच्छा वकील रख के, और कम से कम दो वकील को रखे, और दोनों जो एफ I R है उसको हम हाई कोर्ट में ले जाके क्वेस करा जाए, ताकि वो क्वेस कराए, ताकि वो केस ख़त्म हो जाए। वो फर्जी एफ I R है, उसको हम क्वेस कराएंगे पटना हाई कोर्ट में, तो उसके लिए हमारे पास पैसा होना चाहिए, चालीस पचास हज़ार कम से कम खर्च होगा। अच्छा वकील रखने में दस हज़ार एक वकील कम से कम मांगते हैं, सिविल कोर्ट की मैं बात कर रहा हूँ। और पूरे केस को अगर देख ले दोनों एफ I R को, तो चालीस पचास हज़ार मिनिमम खर्च होगा। तो इस वजह से हम नहीं करा रहे, क्योंकि अगर जूनियर वकील को रख के हम बेल तो ले लेंगे, लेकिन हमारा केस हो जाएगा क्या, कमज़ोर हो जाएगा, और सरकार मजबूत का पक्ष मजबूत हो जाएगा। बाद में हमें ट्रायल पे जाना होगा, आ, सिविल कोर्ट का दौरा करना पड़ेगा, बार बार डेट पे डेट, डेट पे डेट होगा, हमको जाना पड़ेगा, और हो सकता है ट्रायल में हमें सज़ा भी हो जाए, छः महीना, साल भर, दो साल, जो भी हो। तो इसलिए हम चाहते हैं। और इस बहाली का ये रिकॉर्ड रहा कि आंदोलन के बाद ही कुछ हुआ है।
एक चीज़ मैं यहाँ पर थोड़ा सा आपको रोकना चाहूँगा। कह रहे हैं कि इतने सारे पैसे खर्च होंगे, अब स्टूडेंट को नौकरी लगने आ रहा है, उन स्टूडेंट के लिए आप इतना कुछ किए और उन्हीं के लिए आ, केस भी आप पे दर्ज हुआ, तो क्या अब जो स्टूडेंट हैं वो सारे मिलकर के आपका हेल्प नहीं करेंगे?
देखिए बिल्कुल स्टूडेंट तो हेल्प करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं, और कई बार बहुत सारे स्टूडेंट ने फ़ोन करके भी मुझे बताया है, Whatsapp पे मैसेज करके भी कि हम लोग आपका मदद करना चाहते हैं, लेकिन हम बोले कि अभी रुक जाइए, अभी रुक जाइए, क्योंकि ये लोग खुद बेरोजगार हैं और हम इनको कैसे बोले कि आप बेल कराने में हमारी मदद कीजिए। तो हाँ, तो इसलिए हमने इन लोगों से नहीं कहा।
नौकरी होने पर।
लेकिन अब हमारे लिए ज़रूरी है बेल कराना, इसलिए क्योंकि आगे अगर हम कोई आंदोलन कर, जैसे अट्ठाईस तारीख को भी आंदोलन करने वाले थे, ये तो रिजल्ट आ गया, नहीं तो आंदोलन तो हम कर ही रहे थे, तो उस समय हमें अरेस्ट भी किया जा सकता था निश्चित रूप से। जब एफ I R, दो दो एफ I R दर्ज है, तो आगे भी कोई आंदोलन करेंगे तो उसमें इसके तहत हमको अरेस्ट किया जा सकता है, कहीं भी या घर से भी अरेस्ट किया जा सकता है। तो इसके लिए हमें बेल तो कराना ही है, लेकिन फिलहाल ये तो चलते रहेगा। लेकिन जितने लोग सफल हुए हैं इस प्रथम इंटर स्तरीय बहाली, उन सबको बहुत बहुत धन्यवाद। और उनसे यही अपील करूंगा कि आप लोग ईमानदारी से काम कीजिए और लूट खसोट मत कीजिएगा। जो सात साल आपने संघर्ष किया है, जो आपने तकलीफ़ें झेली है, कष्ट झेला, उसको ज़रूर याद रखिएगा। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आप कम से कम लूट खसोट नहीं कीजिएगा, रिश्वतखोरी नहीं कीजिएगा, और आप अपने हाथों से, अपनी कलम से किसी का नुकसान नहीं कीजिएगा, ईमानदार आदमी का काम नहीं रोकिएगा। जो भी क्रियान्वयन होना चाहिए आपके हाथों से वो ज़रूर कीजिएगा। जो भी योजनाएं आए, जिस तक उस योजना का लाभ पहुंचना चाहिए उस सही आदमी को दीजिएगा। ऐसा नहीं कि पैसा लेके किसी और को दे दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। और कोई भी काम के लिए आपके पास अगर आम आदमी आते हैं तो उसको ऐसा नहीं कि बिना मतलब का टरका दिए, आ जाइए, कल आइए, परसों आइए, नहीं। जब होना हो उस काम को तुरंत कर दीजिए, अगर होने वाला है तो। मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि गलत काम कर दीजिए, लेकिन जो काम हो सकता है उसमें आप लेट लतीफ़ी ना करें, क्योंकि आप खुद इस चीज़ को झेल चुके हैं कि सात साल आपको लग गया।
काउंसलिंग के समय भी बहुत सारे प्रॉब्लम होता है एनसीएल वगैरह को लेकर।
काउंसलिंग के समय एनसीएल को लेके हुआ, तो इस तरह से आप मत कीजिएगा और ईमानदारी से काम कीजिएगा। और जो लोग इसमें नहीं सफल हुए हैं उनसे भी यही कहेंगे कि आप धैर्य रखिए और आयोग जाकर एक आवेदन दीजिए, आरटीआई लगाइए कि किस वजह से आपका रिजल्ट नहीं हुआ है, और पहले वो कारण जानिए कि किस वजह से आपका रिजल्ट नहीं हुआ है। अगर आप उस कारण से संतुष्ट नहीं है तो फिर आपके लिए भी हम लड़ने के लिए तैयार है, चाहे जो भी तरीका हो, आंदोलन हो या फिर कोर्ट हो, जिस तरीका से भी हम आपकी मदद कर पाएंगे हम ज़रूर करेंगे। बस आप लोग पहले आयोग जाइए, वहाँ आवेदन दीजिए और दूसरा काम कीजिए, आरटीआई लगाइए। और जो लोग सफल हुए हैं उनसे हम ये भी अपील करेंगे कि आप लोग बीस दिन हो, पच्चीस दिन हो, एक महीना हो या दो महीना हो, जितना दिन के अंदर हो आप हमें फ़ोन कीजिएगा, Whatsapp पे मैसेज ज़रूर कीजिएगा या फ़ोन कीजिएगा, ताकि हम आपका नंबर सेव कर सके आपके गृह जिला के अनुसार, आप किस पद पे सिलेक्टेड हुए उसके अनुसार, और फिर आपकी पोस्टिंग किस ज़िले में होगी उसके अनुसार। और एक परिवार की तरह हम लोग आगे भी रहेंगे। हम लोग को बिहार को आगे ले जाना है, बिहार को विकास के तरफ ले जाना है, तो मिलकर काम करना होगा। चाहे आप डिपार्टमेंट में रहिए तो उस अनुसार आप काम कीजिए, सही काम कीजिए। हम अगर बाहर हैं तो हम बाहर में रहकर जो हमसे हो सकता है उस तरह से काम करेंगे, इस तरह से होना चाहिए। और हम लोग एक परिवार की तरह मिलकर आगे भी रहेंगे। और आप ईमानदारी से काम कीजिए, और आपके ईमानदारी के बीच में कोई भी रुकावट आए, बड़ा से बड़ा अफसर या बड़ा से बड़ा नेता ही क्यों ना हो, अगर आपको वो बेईमानी करने के लिए कहे, आप अगर ईमानदारी से काम कर रहे हैं और आपको वो ज़बरदस्ती फंसाने का काम करे, तो आप Dileep कुमार को उस समय भी याद कीजिएगा। Dileep कुमार आपके लिए लड़ने के लिए वहाँ भी आएगा और उस बड़ा से बड़ा अफसर और बड़ा से बड़ा नेता के लिए, नेता के खिलाफ भी हम आपके लिए लड़ेंगे। बस आप हिम्मत मत हारिएगा, आप अन्याय के सामने झुकिएगा मत, आप सच्चाई के रास्ते पे चलते रहिएगा।
Dileep, इसमें भी रिजल्ट जो दिया गया है पूरा नहीं दिया गया है, पद और भी खाली ही रह गए हैं।
देखिए, तेरह हज़ार एक सौ बीस पदों के लिए बहाली था। हम लोग शुरू से कहते आए हैं कि तेरह हज़ार एक सौ बीस पदों पे बहाली होनी चाहिए, एक भी सीट खाली नहीं रहनी चाहिए, क्योंकि आठ साल से ये वैकेंसी चल रही है। हजारों ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनकी उम्र समाप्त हो गई, अब वो कहीं भी सरकारी नौकरी के लिए फॉर्म ही नहीं भर सकते, और इधर सीट खाली रह जाए, दो हज़ार के लगभग में सीट खाली, दो चार सीट कम है, लेकिन दो हज़ार लगभग कह सकते हैं कि दो हज़ार सीट अभी खाली है, जो सा कि रिजल्ट आया उसमें। और इधर अगर युवा बेरोजगार रह जाए तो ये तो बड़े शर्म की बात होगी, अमानवीय हो जाएगा, इन लोगों के साथ अन्याय हो जाएगा। तो हम अभी आग्रह करते हैं बीएसएससी के चेयरमैन से, रविंद्र कुमार जी से, कि आप सेकेंड लिस्ट निकालिए काउंसलिंग के लिए, सेकेंड काउंसलिंग करवाइए और तेरह हज़ार एक सौ बीस पदों पे बहाली को पूरा कीजिए, खाली सीट मत रखिए, क्योंकि आपके बारे में हमको पता चला कि आप ईमानदार हैं रविंद्र कुमार जी, तो कम से कम आप अपनी उस छवि को दिखाइए कि एक भी सीट खाली न रहे। इतना प्रयास आप जरूर कीजिए और बी बी एस एस सी की छवि को सुधारिए और बी एस एस सी की जो कार्य प्रणाली है उसको चुस्त दुरुस्त कीजिए। और B S S C C G L three की भी बात है तो उसमें एडिट का ऑप्शन आप दीजिए और परीक्षा की तिथि घोषित कीजिए, कैलेंडर जारी कीजिए। और इन मांगों को लेकर हम लोग जुलाई में आंदोलन भी करने वाले हैं। पाँच छः दिन के अंदर हम लोग प्लानिंग कर लेंगे और एडिट के ऑप्शन और B S S C C G L P T की परीक्षा की तिथि घोषित हो और पूरा परीक्षा का कैलेंडर जारी हो, इसके लिए हम लोग जुलाई में आंदोलन भी करेंगे।
सारे बच्चे तो काफ़ी खुश हो गए होंगे, जितने भी अभ्यर्थी हैं खुश होंगे और आपको धन्यवाद भी दे रहे होंगे।
बिल्कुल, रात से ही मेरे पास फ़ोन आ रहा है। देखिए अभी भी फ़ोन आ रहा है, लेकिन हम फ़ोन अभी रिसीव नहीं कर पा रहे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स का फ़ोन भी नहीं रिसीव कर पाए हैं, तो जिनका भी रिसीव नहीं कर पाए उनको बारी बारी से कॉल ज़रूर करेंगे। और लेकिन एक होता है कि अब यहाँ पे बाइट दे रहे हैं, इसी दरमियान बहुत सारा फ़ोन आ रहा है तो हम रिसीव भी नहीं कर पाते हैं। और जैसे ही हम फ्री होंगे तो बारी बारी से कॉल बैक ज़रूर करते हैं। देखिए फिर आ रहा है कॉल, इनका फ़ोन बहुत देर से आ रहा था। हेलो,
हाँ सर नमस्कार सर।
हाँ हाँ नमस्कार, कहिए पंकज।
वॉल्यूम बढ़ाइए।
सर
पंकज नाम है ना आपका?
बी एस एस सी ऑफिस के पास आए हुए हैं किसी का कैटेगरी मिसमैच है तो किसी का कोई प्रॉब्लम है।
अच्छा, आप लोग का कैटेगरी मिसमैच वाला था।
जी जी जी।
तो वहाँ क्या बोल रहा है ऑफिस में, क्या बोल रहे हैं वहाँ स्टाफ, क्या बोल रहे हैं?
वहाँ तो कोई है नहीं सिर्फ मैडम है मैडम कहती है एप्लीकेशन लिखो और कहें कि मिलना है तो मिलना है तो साढ़े चार बजे के बाद आएँगे सर।
हाँ तो अब अब आप वहाँ पे आवेदन दीजिए, ठीक है, और वेट कीजिए, देखिए मिल के प्रयास कीजिए क्या बोलते हैं सचिव या अध्यक्ष या कोई भी अधिकारी, उसके बाद फिर हमको बताइएगा, और जैसा भी होगा हम फिर देखते हैं, ठीक ना?
जी जी जी।
ठीक है, ठीक।
तो कोई उपाय है Dileep भैया?
नहीं अब ये तो हम अभी कैसे कह सकते हैं, हम तो अब प्रयास कर सकते हैं, चूँकि हम तो वहाँ के अधिकारी तो नहीं ना है, अध्यक्ष तो नहीं है कि हम कोई डिसीजन ले सकते हैं। हम प्रयास कर सकते हैं, जैसे आपका मेरिट के लिए प्रयास किए वैसे प्रयास कर सकते हैं। बाकी आपका जो क्या मैटर है ये पूरा हम समझ लेंगे। कैटेगरी मिसमैच वाली बात तो थी, लेकिन अब क्या इसमें एग्जैक्ट आपका है दिक्कत, ये तो पूरा देखना पड़ेगा ना, ठीक ना? ठीक है, आप पहले वहाँ बात कीजिए, फिर शाम में हमको कॉल कीजिएगा।
क्या अभी कैटेगरी मिसमैच इसमें?
नहीं, बहुत सारे स्टूडेंट परेशान हैं, जैसे उस समय फॉर्म भरते समय यही एम बी सी और जैसे अभी सी जी एल थ्री में चल रहा है, देखिए इसलिए हम लोग सुधार का कह रहे हैं कि आप एडिट का ऑप्शन दीजिए कि सुधार हो जाए।
हम्म हम्म सीजन
उस समय भी यही बहुत सारे लोगों को हुआ था, एम बी सी बी सी में समझ नहीं आया, उल्टा पुल्टा कर दिया, और इसके चलते इन लोगों का रिजल्ट लग रहा है कि बाधित हुआ है।
हम्म
तो अब हम मिलेंगे इनसे, पहले सामने बात करेंगे क्या है एग्जैक्ट मैटर जानेंगे। तो इसलिए हम चाहते हैं सी जी एल थ्री में एडिट का ऑप्शन आए और सुधार हो जाए। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट फ़ोन किए हमको जिनका कि सेंट्रल ओ बी सी वो दिए थे और वो मान्य नहीं किया है, ऐसा लग रहा है इन लोगों का कहना है, उनका रिजल्ट नहीं हुआ है। तो ये सब समस्याएं हैं।
तो इन सब समस्याओं पर विचार करना पड़ेगा। इसलिए हम चाहते हैं सीजीएल थ्री में एडिट का ऑप्शन दीजिए ताकि बाद में दिक्कत ना हो। जैसे अभी देखिए ये लोग सिलेक्टेड होके भी बाहर हो गए हैं, तो कितनी अभी तकलीफ होगी, आठ साल से ये लोग लगे हुए हैं।
बाद में दिक्कत ना हो। बहुत हम्म,
इसलिए सीजीएल थ्री में एडिट का ऑप्शन जरूरी है।
इंतज़ार कर रहे हैं। तो अब इसका कुछ तो उपाय होगा।
नहीं, ये तो पूरा देखिए कानूनी प्रक्रिया हो जाती है ना, जैसे विज्ञापन में क्या रूल है, इसका क्या कानून, ये सारा चीज़ देखना पड़ेगा। आ, गलती स्टूडेंट्स ने की है ये सही बात है, लेकिन क्या इस आधार पे उनको बाहर किया जा सकता है, तो सारा कानूनी पक्ष भी देखना पड़ेगा, तभी हम कुछ बोल सकते हैं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो तो आपने सुना कि अभी जो भी रिजल्ट आए हैं उसमें भी पद खाली रह गए हैं, अब उसके लिए भी ये सेकंड लिस्ट की मांग कर रहे हैं।
जी धन्यवाद।
और मैं आपको बता दूं कि लगातार Dileep के पास फ़ोन आ रहे हैं, स्टूडेंट के अभ्यर्थियों का फ़ोन आ रहा है और वो लगातार इनको धन्यवाद दे रहे हैं, क्योंकि इन लोगों का कहना था ही कि सत्ताईस तक अगर नहीं रिजल्ट आ जाता है तो फिर अट्ठाईस को ये आंदोलन करेंगे।
हेलो,
और फिर आयोग ने इनकी बात सुन ली।
हाँ कहिए।
देखिए, आप देख ही सकते हैं कि लगातार इनके पास फ़ोन आ ही रहा है।
नहीं नहीं नहीं, अरे नहीं समझे, बहुत फोन आ रहा है ना।
चलिए, फिलहाल के लिए बने रहें Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।